Hello and welcome to all, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से ssg coaching के इस ऑफिशियल ऐप पर एंड ssg gurukul के यूट्यूब चैनल पर। तो जितने बच्चे ssg coaching के ऐप पर हैं, ये जीएस स्पेशल बैच है, ये सात बजे स्टार्ट होता है। और मैंने indian constitution में भारतीय Samvidhan ka vikas, प्रियम्बल, सोर्सेस, Samvidhan ka vikas, Samvidhan ka itihas, Samvidhan ka nirman, संयुक्त समितियां, इन सभी पर चर्चा हम लोग की हो चुकी है। पॉलिटी एंड क्या नाम है, state and its union territory, तो यहाँ तक चर्चा हो चुकी है। तो आज हम लोग उसका लेने वाले हैं प्रैक्टिस टेस्ट। तो सभी लोग तैयार हैं? अगर सभी लोग तैयार हैं इस टेस्ट के लिए तो फटाफट से यस सर बोले कि यस सर हम टेस्ट के लिए तैयार हैं। और जो भी बच्चा जीएस स्पेशल वाले बैच में है वो यूट्यूब पर आज आ जाएगा, ठीक है ना। तो आपको पता है प्रैक्टिस हम लोग यूट्यूब पे करते हैं और थ्योरी लेक्चर हम लोग ऐप पर लेते हैं। तो फटाफट से सब लोग स्टार्ट हो जाइए और सब लोग को बुला लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं और बिल्कुल चूकिएगा नहीं, सारे प्रश्न के उत्तर आप लोग को देने हैं। हाँ, क्लास स्टार्ट नहीं हुई है क्या? आ, जल्दी बताइए, आवाज़ आ रही है? क्लास स्टार्ट हो गई है। बबीता चौधरी प्रणाम। अच्छा ठीक है, स्टार्ट हो गई है। तो फटाफट से सब लोग को बुला लीजिए और क्लास को स्टार्ट करते हैं। ओके चलिए, तो आज हम लोग किस किस बात पर चर्चा करने वाले हैं? Samvidhan ka vikas, Samvidhan ka nirman, संविधान सभा का गठन और संविधान का इतिहास। आज हम लोग इन सभी लेक्चर पे, इन सभी टॉपिक पे चर्चा करेंगे और लगभग 50 से ज़्यादा क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है, जो पेपर में आने वाले हैं और जो प्रीवियस ईयर के पेपर के क्वेश्चन हैं, उनको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। और आप लोग सॉल्व कर पाएंगे, मुझे पता है हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है। और सबसे पहले एक महत्वपूर्ण सी जानकारी देख लीजिए। महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि ssg gurukul में ऑफलाइन क्लास स्टार्ट होने वाला है और ये बैच स्टार्ट होगा तेईस मार्च को। आप सब लोग सोचेंगे अरे सर फीस आपकी पचास हज़ार रुपये रहती है क्लास की, कैसे हम लोग कर पाएंगे? तो बहुत ही सारी शिकायतें हमारे पास आ रही थी कि सर फीस ज़्यादा, फीस ज़्यादा, फीस ज़्यादा। तो इस बार हमने फ़ीस ख़त्म ही कर दी है, इस बार पूरी फीस ख़त्म कर दी है। जब सिलेक्शन हो जाए तो आपको जो मन करे तब दे दीजिएगा, ठीक है ना। ये बैच स्टार्ट हो रहा है आपका तेईस मार्च से। टारगेटेड एग्जाम दो हज़ार बाईस तेईस, जो भी बच्चा UPPSC की तैयारी कर रहा है, जो अभी जून में पेपर होने वाला है, और आर ओ आर ओ का अगस्त में पेपर होने वाला है, तो UPPSC, BPSC, R O R O, UP police, Lekhpal, VDO, lower PCS, UP triple S C में कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है वो आप ऑफलाइन बैच ज्वाइन कर सकता है। फीस मंथली ली जाएगी, मात्र पाँच सौ रुपये फीस होगी उसकी हर महीने की। सुबह नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक ये बैच चलेगा। सिर्फ सौ बच्चों की सीट हमारे पास है। लखनऊ में इसकी ब्रांच है, लखनऊ में स्टार्ट होगी क्लास। ये पता दिया हुआ है, संपर्क सूत्र दिया हुआ है, आप संपर्क कर सकते हैं। और जो भी बच्चा ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहता है, ये वाला बैच ज्वाइन करना चाहता है, चार महीने की वैलिडिटी होगी, चार महीने में कोर्स मैं समाप्त कर दूंगा और आपको हर लेवल से पढ़ाकर ख़त्म कर दिया जाएगा कोर्स, ठीक है ना। दो घंटे का बैच होगा। और जो बच्चा ये बैच ज्वाइन करना चाहता है वो गूगल फॉर्म भर लेगा, ठीक है ना। तो गूगल फॉर्म मैंने कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है। जो भी बच्चा ज्वाइन करना चाहता है वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेगा। टेलीग्राम में फॉर्म का लिंक दे दिया है और आपके कमेंट बॉक्स में भी टेलीग्राम Form का लिंक दे दिया है, वो भर देगा, यहाँ से कॉल जाएगी। कम से कम हज़ार डेढ़ हज़ार बच्चे तो फॉर्म भरेंगे भरेंगे, उसमें से सौ बच्चों को कॉल जाएगी और उनको यहाँ पर बुलाया जाएगा। ठीक है, चलिए ये ऑफलाइन वाली बैच की बात हो गई। आप स्टार्ट करते हैं क्लास को। ठीक है, अब फटाफट से क्लास को स्टार्ट करते हैं, लगातार क्लास को शेयर कर दीजिए। अच्छा, पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? ये UPPSC का उन्नीस सौ तिरानवे में आया था क्वेश्चन, और उन्नीस सौ तिरानवे में तो आप पैदा हुए होंगे उस समय, है कि नहीं? तो फटाफट से इसका आंसर आपको बताना है, संविधान सभा में जो सदस्य का चुनाव होना था वो कैसे होना था। तो आपको मैंने पूरी कहानी समझा रखी है पहले से ही, आपको मैंने पूरी कहानी पहले से समझा रखी है कि संविधान सभा, एक एक स्टेटमेंट में बोलता हूं कि संविधान सभा कांग्रेस थी, समझना, संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था। संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत थी या भारत था। ये स्टेटमेंट, ये कथन किसका है, फटाफट बताइए, ये कथन किसका है? श्रेया उपाध्याय, ठीक है, पहले लखनऊ पे कब्जा होगा, इसके बाद आगरा पे चला जाएगा। ठीक है, कुंदन कुमार डी आ रहा है ऑप्शन, और विपिन कुमार का बी आ रहा है। बेटा समझिए गलत हो रहा है, है ना, बी जिसका भी आ रहा है, बबीता चौधरी बी। आप जिसको जिसको पढ़ाया गया है वो अगर गलत करेगा तो बड़ा कष्ट होगा हमको। और फटाफट से लोगों को बुला लीजिए, अभी बहुत कम लोग जुड़े हुए हैं, है ना, अभी बच्चे आ नहीं पाए हैं पूरी तरीके से, फटाफट से लोगों को बुला लीजिए। अच्छा, अब देखिए, अगर आपने पढ़ा होगा तो मैंने आपको बताया था कि संविधान सभा में सदस्यों की कुल संख्या, अच्छा पहले तो ये समझ लीजिए, संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, ये कथन किस व्यक्ति का है? तो ये एक विधि शास्त्री है जिनका नाम है जी ऑस्टिन, जिनका नाम क्या है? जी ऑस्टिन। तो जी ऑस्टिन ने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस क्या था भैया? भारत थी। अब हम लोग बात करें अगर संविधान सभा की, अगली बात की जाए संविधान सभा की, तो संविधान सभा का निर्माण करने के लिए, संविधान सभा का निर्माण करने के लिए 24 मार्च 1946 को, संविधान सभा का निर्माण करने के लिए 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया था। हाँ कि ना? 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन क्या हुआ था बच्चा? भारत आया था। जिन्होंने नहीं पढ़ा है हमसे वो गलत आंसर दे रहे हैं, और जिन्होंने पढ़ा है वो सही आंसर दे रहे हैं। और मैं देख पा रहा हूँ अधिकतर लोग गलत आंसर दे रहे हैं। चलिए मैं समझाता हूँ इसको, अच्छे से समझाता हूँ। डरिए नहीं कि आपने बैच नहीं लिया तभी आप आंसर नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा नहीं। आप ये क्लास कर लेंगे तो भी आप पूरा क्वेश्चन कर लेंगे, परेशान नहीं होइए, ऐसा नहीं है। हम लोग क्वेश्चन से थ्योरी बनाते हैं, है कि नहीं? समझना है आपको। देखिएगा, तो संविधान सभा का निर्माण करने के लिए 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन आया था, और इस कैबिनेट मिशन, इस कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य थे जिनका नाम था A V Alexander, A V Alexander, sir Pethick Lawrence, hang कर गया क्या? चलिए, A V Alexander, sir Pethick Lawrence, sir Pethick Lawrence और और कौन था भैया? Stafford Cripps, Stafford Cripps. अच्छा बताइए, ये जो तीन लोग आए थे ये कौन कौन थे, ये कौन कौन थे? तो एवी अलेक्जेंडर ब्रिटेन में नौसेना का मंत्री था, नेवी का क्या था ये? मंत्री था। सर पैथिक लॉरेंस भारत के सचिव थे। सर पैथिक लॉरेंस कौन थे? भारत के सचिव थे। और स्टेफोर्ड क्रिप्स कौन थे? व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष थे। ये कौन थे? व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष थे। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कैबिनेट मिशन दिल्ली कब पहुंचा था, तो 24 मार्च 1946 को ये दिल्ली पहुंचा था, है ना। ये कहां पहुंचा था? तो आपका आंसर आएगा 24 मार्च 1946 को ये दिल्ली पहुंचा था। सर पैथिक लॉरेंस इस कैबिनेट मिशन के क्या थे? अध्यक्ष थे। इस कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे? तो सर पैथिक लॉरेंस थे। अब इस जो कैबिनेट मिशन था इसने क्या क्या चीजें बताई थी? इसने कहा, कैबिनेट मिशन ने कहा कि जो स, जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो किसमें सौंपी जाएंगी? समझिएगा, जो अवशिष्ट शक्तियां हैं, ठीक है ना, जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो किसके पास होंगी? तो आप कहेंगे प्रांतों के पास, ठीक है ना। अच्छा, वर्तमान की अगर बात की जाए, यदि वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में, वर्तमान की अगर बात की जाए तो वर्तमान में अवशिष्ट शक्तियां किसके पास होती हैं? तो वर्तमान में अवशिष्ट शक्तियां केंद्र सरकार के पास हैं। लेकिन जो कैबिनेट मिशन आया था इसकी अनुशंसा थी कि जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो किसको दी जाए, स्पेसिफाई पावर किसको दी जाए, तो आप कहेंगे प्रांतों को दी जाए। कैबिनेट मिशन ने कहा था कि 10 लाख की जनता में से एक प्रतिनिधि चुनकर आएगा। कितनी जनता में से? 10 लाख की जनता में से एक प्रतिनिधि चुनकर आना चाहिए। यानी एक प्रतिनिधि कितने लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहा होगा कम से कम? तो आप कहेंगे 10 लाख की जनता का प्रतिनिधित्व कर रहा होगा। संविधान सभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होनी थी? तो आप कहेंगे तीन सौ नवासी होनी थी। संविधान सभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी होनी थी? बेटा शेयर कर दो फटाफट से क्लास को, जल्दी से क्लास को शेयर कर दो, मजा नहीं आएगा ऐसे करके, है ना। हम जानते हैं सभी लोग का दिमाग रहता है कि 9 बजे क्लास चलेगी, लेकिन आज अगर 7 बजे क्लास चली है तो लोगों को जानकारी नहीं है इस बात की, है कि नहीं भाई? क्लास का शेड्यूल देख लिया करिए, अच्छा रहेगा आप लोग को, है ना। समझिएगा, यदि आपसे पूछा जाए संविधान सभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होनी थी, तो तीन सौ नवासी होनी थी। कितनी होनी थी बच्चा? तीन सौ नवासी होनी थी। अब ये तीन सौ नवासी को कैसे बांटा जा रहा था? तो बताया जा रहा था कि दो सौ बानवे सदस्य, दो सौ बानवे सदस्य ब्रिटिश भारत के प्रांत से होंगे, है ना। जो दो सौ बानवे सदस्य होंगे वो ब्रिटिश प्रांत से होंगे। और ब्रिटिश प्रांतों की संख्या, ब्रिटिश प्रांतों की संख्या कितनी थी? तो ब्रिटिश प्रांतों की संख्या ग्यारह थी। ब्रिटिश प्रांतों की संख्या कितनी थी? तो ब्रिटिश प्रांतों की संख्या ग्यारह थी। तो दो सौ बानवे सदस्य ब्रिटिश प्रांत से होने थे, तिरानवे सदस्य, है ना, देसी रियासतों से होने थे। कितने बेटा? तिरानवे सदस्य देसी रियासतों से होने थे। और जो चार सदस्य थे वो आपके कमिश्नरी क्षेत्र से होने थे, जैसे दिल्ली, अजमेर, मारवाड़, कुर्ग, है ना। तो चार जो सदस्य थे वो कमिश्नरी क्षेत्र से होने थे। तो कुल सदस्यों की संख्या कितनी होनी थी? तीन सौ नवासी। और इन सदस्यों का चुनाव कैसे होना था? तो इन सदस्यों का चुनाव प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया जाना था। प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया जाना था इन संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव। और ये कैसा होना था? तो अप्रत्यक्ष रूप से होना था। कैसे होना था बच्चा? तो अप्रत्यक्ष रूप से इनका चुनाव किया जाना था। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? पहले का डी। तो जिसका जिसका बी आ रहा है वो हंड्रेड परसेंट गलत है, याद रखना है। संविधान सभा में सदस्यों का जो चुनाव होना था वो अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली के तहत होना था और संविधान सभा में प्रांतीय विधानसभा के सदस्य एक दूसरे को चुनकर भेजे जाने थे। सदस्यों की कुल संख्या कितनी होनी थी? तो आप कहेंगे तीन सौ नवासी होनी थी, है ना, जिसमें से दो सौ बानवे सदस्य जो थे वो ब्रिटिश प्रांत से होने थे, तिरानवे सदस्य देसी रियासत से, और जो चार सदस्य थे वो चीफ कमिश्नरी एरिया से होने थे। बात समझ में आ रही है? ठीक है, शिवम पटेल जी अभी बताते हैं ऑनलाइन कोर्स के बारे में। ये पहले क्वेश्चन का आंसर डी है और ये सारा एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आ गया। जल्दी से बताइए फटाफट से, सारा एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आ गया अच्छे से? तो पहले का आंसर डी याद कर लिया। UPPSC के क्वेश्चन रिपीट होते हैं, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे बढ़ा जाए। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है, फटाफट से देखना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो, एक सेकेंड, हाँ तो क्वेश्चन नंबर दो फटाफट से आपको देखना है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखिए, लिखा हुआ है नियंत्रण परिषद की स्थापना कब की गई थी। अच्छा ये थोड़ा सा बड़ा बड़ा हो गया, इसको छोटा करना पड़ेगा, तो इसको मैं थोड़ी देर बाद बताता हूँ, ठीक है ना। चलिए आगे बगैर गया थोड़ा सा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, लिखा हुआ है निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी? तो बताइए फटाफट से। संदीप कुशवाहा जी कह रहे सर ऐप पर भी यही क्लास चल रहा है। हाँ बता तो रहा बेटा, आज हम लोग टेस्ट ले रहे हैं ना, प्रैक्टिस टेस्ट है। indian constitution में मैंने आपको भारतीय संविधान के विकास से लेकर राज्यों का गठन यहां तक पढ़ा दिया है, सॉरी नागरिकता तक पढ़ा दिया है। और कल जो क्लास चलेगी पहले आज टेस्ट हो जाएगा, फिर जो कल की क्लास चलेगी वो फंडामेंटल राइट्स की चलेगी। बात समझ आ रही है? हाँ तो देखिए क्वेश्चन नंबर तीन लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत यह प्रावधान किया गया कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जाए? तो देखिएगा सत्रह सौ तिहत्तर में जो रेगुलेटिंग एक्ट पास हुआ था, समझना सत्रह सौ तिहत्तर के तहत जो रेगुलेटिंग एक्ट पास हुआ था उसके तहत कुछ चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी। क्या? पहला कि बंगाल का जो गवर्नर था, बंगाल का जो गवर्नर था अब वो गवर्नर जनरल बन गया। बंगाल का जो गवर्नर था वो अब क्या बन गया? गवर्नर जनरल बन गया। बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है। इसी के तहत कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जानी थी। कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जानी थी। समझना, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जानी थी, स्थापना की जानी थी। लेकिन क्वेश्चन अगर आपसे ये पूछ लिया जाता कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जानी थी, लेकिन स्थापना हुई कब थी, तो आपका आंसर आएगा स्थापना हुई थी सत्रह सौ चौहत्तर में। ठीक है, तो स्थापना सत्रह सौ चौहत्तर में हुई थी और किस एक्ट के तहत यह बात कही गई थी, तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। अभी सुप्रीम कोर्ट जो बनाई जानी थी उसमें मुख्य न्यायाधीश किसको बनाया जाना था और अन्य न्यायाधीश किसको बनाया जाना था, तो इसमें कुल न्यायाधीशों की संख्या चार थी। इसमें कुल न्यायाधीशों की संख्या चार थी। तो मुख्य न्यायाधीश किसको बनाया जाना था, तो आपका आंसर आएगा इलिजा इम्पे। मुख्य न्यायाधीश किसको बनाया जाना था, तो आपका आंसर आएगा इलिजा इम्पे। और अन्य न्यायाधीश किसको बनाया जाना था, अच्छा ठीक है, ओके ओके ठीक है, तो अन्य न्यायाधीश किसको बनाया जाना था, तो आपका आंसर आएगा चैम्बर्स, चैम्बर्स लेमिस्टर, चैम्बर्स, लेमिस्टर और हाइड। क्लियर है? तो कलकत्ता में जो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जानी थी वो आपकी की जानी थी सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत, और कब की गई थी, तो आपका आंसर आएगा सत्रह सौ चौहत्तर में की गई थी। और इसके पहले मुख्य न्यायाधीश किसको बनाए जाने थे, तो आपका आंसर आएगा एलिजा इम्पे, और तीन अन्य न्यायाधीश थे वो कौन थे, चैम्बर्स, लेमिस्टर और हाइड। तो इतनी बात आपको समझ में आई। अच्छा, और भी क्वेश्चन याद कर लीजिए, और भी क्वेश्चन। सर अभी कुछ पिछली क्लास मैंने नहीं ले पाई है गुरुजी, कोई बात नहीं, तब तक इसको पढ़ो और जब पिछली क्लास ले लेना तो देखना आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ठीक है ना। चलिए बेटा शेयर कर दो फटाफट से, लोग जुड़ नहीं पा रहे हैं अभी, अभी लोगों को पता नहीं चला है कि क्लास स्टार्ट हो गई है। चलिए अगला क्वेश्चन। अब देखो यहीं पर मैं और क्वेश्चन बनाता हूं, समझिएगा, यहीं पर और क्वेश्चन बनाते हैं, समझिएगा। क्वेश्चन ये है कि सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इंडिया एक्ट पास हुआ है, समझिएगा सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इंडिया एक्ट पास हुआ है, इससे क्वेश्चन बनता है। देखिए यहां पर क्वेश्चन बनता है कि बताइए एक्ट ऑफ सेटलमेंट किसको कहते हैं, कहते हैं। क्वेश्चन ये बनता है कि एक्ट ऑफ सेटलमेंट किसको कहते हैं, तो एक्ट ऑफ सेटलमेंट सत्रह सौ इक्यासी के एक्ट को कहते हैं। समझिएगा सत्रह सौ इक्यासी के एक्ट को एक्ट ऑफ सेटलमेंट कहते हैं, सत्रह सौ चौरासी के एक्ट को पिट्स इंडिया एक्ट कहते हैं। चार्टर एक्ट जो अठारह सौ तेरह पास हुआ था, इसके तहत बहुत सारे ईसाई पादरी भारत भेजे गए थे। इसके तहत बहुत सारे ईसाई पादरी भारत भेजे गए थे ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए। किस धर्म का प्रचार करने के लिए? ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए। अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के तहत ही, है ना, क्या हुआ था बेटा, कंपनी का, है ना, कंपनी का व्यापारिक अधिकार, कंपनी का व्यापारिक जो अधिकार था वो समाप्त कर दिया गया था। कंपनी का व्यापारिक अधिकार समाप्त कर दिया गया था, बस चीन के साथ व्यापार और चाय के साथ व्यापार को छोड़कर। लेकिन कंप्लीट संपूर्ण रूप से जो समाप्त कर दिया गया था, है ना, कंपनी का व्यापारिक जो अधिकार था वो पूर्ण रूप से समाप्त किया गया था। तो आपका आंसर आएगा चार्टर एक्ट 1833 के तहत। तो याद रखना है, यदि पूर्ण रूप से समाप्त की बात करता है तो चार्टर एक्ट 1833, यदि चाय और चीन के साथ व्यापार छोड़ देता है तो 1813। ईसाई मिशनरी किसके तहत भारत आए थे? 1813। भारतीय शिक्षा पर प्रतिवर्ष, भारतीय शिक्षा पर, अच्छा अच्छा, तो भारतीय शिक्षा पर अभय प्रकाश के कह रहे हैं कि हमें मार्केट जाना है, ठीक है, तो क्वेश्चन ये बनेगा भारतीय शिक्षा पर प्रतिवर्ष, है ना, एक लाख रुपए खर्च करने की बात, भारतीय शिक्षा पर प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करने की बात किस एक्ट के तहत की गई थी? 1813। तो इसका जो आंसर है वो तो ये हमने बता दिया, और बाकी जिससे जो प्रश्न बनते थे उसके आंसर भी मैंने आपको बता दिए। तो तीसरा हो गया। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। लिखा हुआ केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के तहत स्थापित किया गया था? तो द्वैध शासन के लिए आपको दो बातें याद रखनी है। अगर जब भी द्वैध शासन से संबंधित कोई क्वेश्चन आ जाए, डायआर्की से संबंधित कोई क्वेश्चन आ जाए, द्वैध शासन या डायआर्की से संबंधित कोई क्वेश्चन आ जाए, तो आपको पहला क्वेश्चन याद रखना चाहिए क्या कि बंगाल में, बंगाल में द्वैध शासन, बंगाल में द्वैध शासन सर्वप्रथम किसने लगाया था? बंगाल में द्वैध शासन सर्वप्रथम किसने लगाया था? अगला क्वेश्चन, बंगाल में द्वैध शासन समाप्त किसने किया था? बंगाल में द्वैध शासन समाप्त किसने किया था? समझिएगा, पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन यहां पे पूछा जाएगा कि प्रांतों में द्वैध शासन, प्रांतों में द्वैध शासन किसने शुरू किया था? प्रांतों में द्वैध शासन किसने शुरू किया था, है ना, शुरू किया था, प्रांतों में द्वैध शासन किसने शुरू किया था? इसके बाद क्वेश्चन बनेगा कि केंद्र में, केंद्र में द्वैध शासन कब शुरू हुआ था? केंद्र में द्वैध शासन कब शुरू हुआ था? समझना बचा। तो यहां पर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत किसने की थी, समाप्त किसने किया, वहां पर प्रांतों में द्वैध शासन कब शुरू हुआ था और केंद्र में द्वैध शासन कब शुरू हुआ था। ऐसे प्रश्न आपसे पूछता है। तो बंगाल में बताइए फटाफट से, इसके आंसर आपको बताना है, इसके आंसर आपको बताना है। देखिए केंद्र में द्वैध शासन की शुरुआत अगर आपसे पूछी जाए तो 1935 के अधिनियम के तहत, तो 1935 के अधिनियम के तहत केंद्र में द्वैध शासन की शुरुआत की गई थी और एक अखिल भारतीय महासंघ की स्थापना करने की बात कही गई थी, है ना, और तीन सूचियों की बात कही गई थी, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। बात समझ आ रही है? तो ये सारी चीजें हैं। और अगर आपसे पूछा जाए प्रांतों में द्वैध शासन कब शुरू हुआ था, तो दो बार उन्नीस लिख दो, उन्नीस उन्नीस, है ना, तो दो बार उन्नीस है तो उन्नीस उन्नीस प्रांतों में द्वैध शासन डबल बार उन्नीस, और केंद्र में द्वैध शासन उन्नीस सौ पैंतीस। बंगाल में द्वैध शासन समाप्त किसने किया था, तब आपका आंसर आएगा वॉरेन हेस्टिंग्स ने। किसने समाप्त किया था?
वॉरेन हेस्टिंग्स ने। तो शुरू किसने किया था ये आपको बताना है। तो इसका जो आंसर आपको मिल गया होगा, तो केंद्र में द्वैत शासन, तो केंद्र में द्वैत शासन किसने शुरू किया था? तो आपका आंसर आएगा भारत सरकार अधिनियम 1935, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन जो है मैच कर रहे हैं, तो ये सी और डी दोनों आंसर हो जाएंगे, ठीक है ना। चलिए टाइपिंग मिस्टेक हो गई होगी, सी और डी क्या होगा भैया, दोनों हो जाएंगे इसके आंसर, दोनों एक ही जैसे हैं। अच्छा एक और क्वेश्चन कि द्वैध शासन का जनक किसे कहते हैं? क्वेश्चन बनेगा कि द्वैध शासन का जनक किसे कहते हैं? तो द्वैध शासन का जनक कहते हैं लायोनिल कार्टिस को। द्वैध शासन का जनक किसे कहते हैं? लायोनिल कार्टिस को। क्लियर है? धन्यवाद Sandeep Kushwaha, born to kill, Sarvesh Kumar, Ashish Kumar. भाई लाइक भी नहीं है अभी, लाइक भी कर दीजिए, फटाफट से लाइक कीजिए। थोड़ी सी क्लास थोड़ी सी लंबी चलने वाली है, है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, और मैंने सब सिखाया हुआ है आपको। तो चौथा क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि कैबिनेट मिशन जब 24 मार्च 1946 को भारत आया, दिल्ली पहुंचा, तो कैबिनेट मिशन ने कहा ठीक है हम संविधान सभा का निर्माण करेंगे और संविधान का निर्माण करने में भी मदद करेंगे। लेकिन कहा था जो संविधान सभा में कुल सदस्यों की संख्या तीन सौ नवासी होगी और इन सदस्यों का जो चुनाव होगा वो प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली के तहत किया जाएगा। ओके, लेकिन एक, एक जो प्रतिनिधि होगा वो कम से कम कितने लाख जनता का प्रतिनिधित्व करेगा? तो ये मैंने सब बता रखा है आपको, तो आपका आंसर आपको आ गया होगा 10 लाख। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि 10 लाख की जनता में से एक व्यक्ति चुनकर आएगा, उसका प्रतिनिधित्व क्या होगा? बिल्कुल सही आशीष कुमार, बिल्कुल सही आपने बताया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ है, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा सर्वप्रथम भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था। कब? साइमन कमीशन द्वारा, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा, क्रिप्स मिशन के द्वारा, ब्रिटिश कैबिनेट डेलीगेशन के द्वारा। एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण हना का प्रस्ताव किसने रखा था? साइमन कमीशन, भारत सरकार अधिनियम, क्रिप्स मिशन और ब्रिटिश कैबिनेट डेलीगेशन। तो आपको याद रखना है, यहां पर समझिएगा, मैंने आपको बताया था, मैंने आपको संविधान निर्माण, मैंने आपको संविधान निर्माण और संविधान सभा के बारे में कुछ तारीखें याद करवाई थी। मैंने आपको संविधान के निर्माण और संविधान सभा के बारे में कुछ तारीखें लाइन से याद करवाई थी, है ना। अब इसका आंसर आपको बताना है, तो समझिएगा, आपको पता होना चाहिए अठारह सौ पंचानवे में सर्वप्रथम स्वराज्य बिल आया था, समझना, अठारह सौ पंचानवे में सर्वप्रथम स्वराज्य बिल आया और जिसके तहत बाल गंगाधर तिलक ने संविधान सभा के गठन की मांग की थी, है ना। आंसर आने लगा सबका। फिर दूसरा हमने आपको बताया था 1922 में, 1922 में है ना, गांधी जी ने कहा था कि भारत का संविधान भारतीयों के द्वारा ही बनाया जाएगा, 1922 में हो गया था।
फिर तीसरा 1923 में स्वराज पार्टी के संस्थापक चितरंजन दास है ना ने कहा था कि संविधान सभा का गठन होना चाहिए और संविधान सभा के गठन के पश्चात ही संविधान का निर्माण होना चाहिए। तो 1923 का हमने बताया। फिर हमने आपको बताया 1924 में, फिर हमने आपको बताया 1924 में मोतीलाल नेहरू आ गए और मोतीलाल नेहरू ने भी संविधान के निर्माण की बात दोहराई। फिर इसके बाद 1937 की हमने बात करी थी। 1937 में जब कांग्रेस का फैजपुर अधिवेशन हुआ था, 1937 में जब कांग्रेस का फैजपुर अधिवेशन हुआ था, तब संविधान के निर्माण की बात फिर से कही गई। फिर 1938 में, सॉरी उन्नीस सौ उनतालीस में जब त्रिपुरी अधिवेशन हुआ और सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष बने, तब उन्होंने फिर से संविधान सभा के गठन की मांग करी थी। फिर इसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस में ही जवाहरलाल नेहरू के द्वारा भी संविधान सभा के गठन की बात कही गई। फिर इसके बाद सैंतीस उन्नीस सौ उनतालीस हो गया। फिर इसके बाद 1942 में एक क्रिप्स मिशन आया। 1942 में 23 मार्च 1942 में 23 मार्च 1942 में क्रिप्स मिशन आया। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, हाँ तो क्या बताया मैंने आपको, तो 1942 में जब क्रिप्स मिशन आया और क्रिप्स मिशन ने कहा, क्रिप्स मिशन आया और क्रिप्स मिशन ने कहा कि संविधान सभा के गठन की बात कही जाएगी और संविधान का निर्माण करने की बात भी कही जाएगी। तो 1942 में संविधान सभा के गठन का जब प्रस्ताव स्पष्ट रूप से स्वीकार किया गया था और संविधान के निर्माण की बात भी कही गई थी। फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब 1945 में समाप्त हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब 1945 में समाप्त हुआ तो 20 फरवरी 1946 को, आपको पता है 20 फरवरी 1946 को लेबर पार्टी के नेता क्लीमेंट एटली ने, किसने भैया, लेबर पार्टी के नेता क्लीमेंट एटली ने कह दिया कि हम भारत को भी स्वतंत्र कर देंगे और 30 जून 1948 से पहले उनको सत्ता सौंप देंगे। तो 1946 को घोषणा कर दी थी कि कैबिनेट मिशन भारत जाएगा। अब देख लो संविधान और संविधान सभा में यहां पर क्या मैच कर रहा है। साइमन कमीशन नहीं, भारत सरकार अधिनियम गलत, ब्रिटिश कैबिनेट ये तो बाद में आया, तो यहां पर आंसर क्या होगा, कैबिनेट मिशन के द्वारा, सॉरी क्रिप्स मिशन के द्वारा। ठीक है, चलो समझ में आ गया ना। तो इसका आंसर क्या लगाना है ना, ये इसका सही आंसर है। तो संविधान निर्माण और संविधान सभा के बारे में अगर लाइन से आपको पता करना है कि किसने कब क्या बोला, तो ये नोट कर लो। और अठारह सौ पंचानवे में, फिर 1922 में, फिर 1923 में, फिर 1924 में, फिर 1937 में, फिर उन्नीस सौ उनतालीस, फिर उन्नीस सौ उनतालीस। आपसे कह दिया जाए संविधान सभा के गठन की मांग जवाहरलाल नेहरू ने कब रखी थी, तब आपका उन्नीस सौ उनतालीस आंसर आएगा।
कह दिया जाए बताइए चितरंजन दास ने संविधान सभा के गठन की मांग कब रखी थी, तो 1923 आंसर आ जाएगा। और अगर आपसे यह कह दिया जाए कि वो साम्यवादी नेता कौन था, वो साम्यवादी नेता कौन था जिसने संविधान सभा का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किया था, वो साम्यवादी नेता कौन था जिसने संविधान सभा का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किया था, औपचारिक रूप से प्रतिपादन किया था, यह क्वेश्चन अगर आपसे पूछ दिया जाए तब आपका आंसर आएगा मानवेंद्र नाथ राय, एम एन राय। तब आपका आंसर आएगा एम एन राय। भाई बहुत कम लोग जुड़े हैं, ऐसा क्यों है? लगता है लोगों को पॉलिटिक्स समझ में नहीं आ रही है और या तो बहुत ज्यादा आ रही है। क्या बोलते हो? देखो दो बातें हो सकती हैं, या तो आता है और या तो बिल्कुल नहीं आता है। तो जैसा लगे, हमें तो लग रहा है कि फंस रहा है बच्चा इसलिए भाग रहा है। अभी सरल सरल क्वेश्चन आएंगे, परेशान ना हो। अभी तुम्हारे लोग के लिए भी लेवल के क्वेश्चन आएंगे कि संविधान कब बनकर तैयार हुआ, संविधान दिवस कब मनाते हैं, ये वाले क्वेश्चन भी लगे हुए हैं, है ना, परेशान ना हो। तो ये बात आपको समझ में आ गई, तो इसको नोट कर लेना है फटाफट। चलिए अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, भारत में उपनिवेश, उपनिवेशी शासन के संदर्भ में 1833 के इल्बर्ट बिल का उद्देश्य क्या था? इल्बर्ट बिल का उद्देश्य क्या था? इल्बर्ट बिल का उद्देश्य क्या था? यह 1833 नहीं है, यह 1883 है। यह 1833 नहीं है, यह 1883 है, ठीक है ना। और इल्बर्ट बिल जो पास हुआ था, हाँ 1883 है, ये जो इल्बर्ट बिल पास हुआ था ये किसके समय पास हुआ था? तो आपका आंसर आएगा लॉर्ड रिपन के समय। किसके समय पास हुआ था? लॉर्ड रिपन के समय। और लॉर्ड रिपन के बारे में हमने आपको बताया भी है कि इसको स्थानीय स्वशासन का जनक कहते हैं, इसको हम लोग स्थानीय स्वशासन का जनक कहते हैं, ठीक है। इसी के समय वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त किया था, इसी ने ही वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त भी किया था, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त भी किया था। और इल्बर्ट बिल क्या था? इल्बर्ट बिल का मतलब यह है कि भारतीय न्यायाधीशों को अधिकार दे दिया गया कि वो अंग्रेजों के खिलाफ भी मुकदमा सुन सकते हैं, यह था इल्बर्ट बिल, ठीक है ना। रिकॉर्डेड देखते हैं सब लोग, अच्छा अच्छा बाद में देखते हैं, तो फिर लाइव ना ले लिया करें, रिकॉर्डेड ही डाल दिया करें। चलिए तो इल्बर्ट बिल का क्वेश्चन देखते हैं। जहां तक अदालतों को दंडित अधिकारिता का संबंध था, भारतीय व यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रखना था। देश प्रेम की स्वतंत्रता पर कड़ा अंकुश लगाना, क्योंकि उससे उपनिवेशी शासकों का विरोध समझा जाता था। प्रशासनिक सेवा भा-, परीक्षा भारत में करवाना ताकि देसी, देखो परीक्षा परीक्षा वाली कोई बात ही नहीं थी, शस्त्र एक्ट में संशोधन वाली कोई बात ही नहीं थी। देश प्रेम में स्वतंत्रता पर कड़ा अंकुश लगाना क्योंकि उपनिवेशी शासकों द्वारा विरोध समझा, बिल्कुल नहीं। यहां पर हमने आपको बताया कि इल्बर्ट बिल क्या था, भारतीय न्यायाधीशों को भी क्या करना था, उनको अधिकार देना था कि वो क्या कर सके, अंग्रेजों पर भी मुकदमा चला सके। तो दंड अधिकारिता में बराबरी करना था। तो सातवें का आंसर है ए।
सातवें का आंसर है, ठीक है ना। अच्छा आशीष कुमार बैस जी, चलो कोई बात नहीं, जहां पर लोग मेजोरिटी में होते हैं, मतलब ज्यादा लोग देखते हैं, वहां पर लोग सबसे ज्यादा जाते हैं सर, उनको क्वालिटी से मतलब नहीं रहता है, कोई बात नहीं, कोई नहीं, ठीक है ना। तो सातवें का आंसर ए होगा, समझ में आ गया ना। तो लोग ऑप्शन देके डर क्यों रहे हो तुम लोग, ऑप्शन देके डरो नहीं बच्चा, यही सब पेपर में आते हैं यार, ठीक है। ऑप्शन देके डरो नहीं। देखो आईएएस प्री 2003 का क्वेश्चन है ये, और कोई जान, जान थी इसमें, बिल्कुल जान नहीं थी हमें। इल्बर्ट बिल क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, काम खत्म, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन अगला लिखा हुआ है, राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है। फटाफट बताइए, राष्ट्रपति की अध्यादेश की शक्ति है ना, राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, आपको पता ना। अगर हम लोग बात करें ऑर्डिनेंस की, यदि हम लोग अध्यादेश की बात करें, समझना इसका आंसर आप लोग बताइए, यदि हम लोग अध्यादेश की बात करें तो वर्तमान में अगर हम लोग राष्ट्रपति के अध्यादेश की बात करें और राज्यपाल के अध्यादेश की बात करें तो राष्ट्रपति आर्टिकल 1 2 3 और 2 को पहले ले आओ, 2 1 3, है ना। तो राष्ट्रपति आर्टिकल 123 के तहत, कोई बात नहीं कुंदन कुमार जी, चलिए रहने दो, जितने लोग हैं उतना काफी है, हमें पढ़ाने से मतलब है, हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है ना। चलिए हमें टेस्ट लेने से मतलब है, हमें हम टेस्ट लेंगे, ठीक है। चलिए हमें पढ़ाने से मतलब है, लोग जुड़े ना जुड़े, कम जुड़े, बाद में देखें अभी देखें, कोई दिक्कत नहीं। हाँ तो मैं क्या कह रहा हूं कि यहां पे समझिएगा, इसका आंसर आप बताइएगा पहले। कुंदन कुमार बी, आशीष कुमार बी, ठीक है, चलो देखते हैं भाई। SSG UPSC स्टूडेंट बी, चलो देखते हैं भाई क्या है। तो राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति, तो मैं आपको बताता हूं, समझिएगा अध्यादेश होता क्या है, वर्सेटाइल स्टडी। हाँ चलो देखो भाई, मैं बता समझाने की कोशिश करता हूं। अच्छा आप लोग इतना अच्छा अच्छा बोलते हो, ये मक्खनबाजी कैसे कर लेते हो तुम लोग आए कि सर आप ही देवता हो, आप ही आप ही आप ही, है ना। लोग जुड़ते नहीं है यार, लोग कम जुड़ते हैं, क्यों? Thank you, ठीक है ठीक, कोई बात नहीं, मैं आपको समझाता हूं, समझिएगा, धन्यवाद। मैं आपको समझाता हूं, समझिएगा। अध्यादेश कब लागू होता है, इसका आंसर आप लोग को बताना है, और लोगों ने जो बताया है वो गलत है। 1947 नहीं होगा, समझिएगा, 1947 नहीं होगा और 1935 भी नहीं होगा। अब आप लोग सोचिए, बताइए फटाफट से, जल्दी बताना है फटाफट से। हम आपकी सारी वीडियो देखते हैं, ठीक है ठीक है, इस पर हम लोग थोड़ी देर में बात बात करेंगे, इसको हम लोग क्या करेंगे भैया, थोड़ी देर बाद बात करेंगे इस पर, ठीक है ना। चलिए तो इसका आंसर आप लोग को बताना है, अब इसका जल्दी से आंसर आप लोग बताइए, तब तक मैं इसको बताता हूं और देखते हैं कौन आंसर इसका बता सकता है। अब आंसर डी आ गया, डी तो बिल्कुल नहीं हो सकता, डी तो स्वतंत्रता अधिनियम में कभी ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। संदीप कुशवाहा जैसा दिल से बोलते हैं।
चलो कोई नहीं, मैं समझाता हूं, समझिएगा। मान के चलिए कि संसद का कोई सदन ना चल रहा हो, समझिएगा, यदि संसद का अधिवेशन ना चल रहा हो, संसद की मीटिंग ना चल रही हो, ठीक है, संसद की बैठक ना चल रही हो, तो उस समय और कोई ऐसा नियम बनाना बहुत जरूरी पड़ जाए और संसद का कोई सदन चल नहीं रहा है, तो क्या होता है, राष्ट्रपति को अधिकार दिया जाता है कि वो उस नियम को लागू कर सकता है, लेकिन ये जो नियम होगा वो छह सप्ताह तक लागू रहेगा। कितने सप्ताह तक बच्चा? तो ये जो नियम है वो छह सप्ताह तक लागू रहेगा। सर पॉलिटी की कितनी क्लास हो गई हैं? पॉलिटी की अभी सात आठ क्लासें हुई होंगी, ठीक है। तो हाँ, अगर अधिवेशन नहीं चल रहा, सदन नहीं चल रहा है, ठीक है, और कोई नियम लागू करना होगा तो राष्ट्रपति और राज्यपाल को ये नियम अधिकार दिया गया है कि वो अध्यादेश के तहत, है ना, उस नियम को लागू कर सकते हैं। उसकी पावर बिल्कुल सेम वही होगी जो संसद के द्वारा जो अधिनियम पास होता है, जो उसकी ताकत होती है, सेम ताकत ये अध्यादेश की भी होगी। लेकिन जैसे ही मीटिंग बैठेगी, जैसे संसद का कोई सदन बैठेगा, लोकसभा राज्यसभा बैठेंगी, है ना, तो उस अधिवेशन को यानी कि ये जो अध्यादेश है उसको मंजूरी देनी आवश्यक हो जाएगी, अदरवाइज वो अपने आप कैंसिल हो जाएगा। ये कहने का मतलब है, ठीक है ना। तो बहुत बढ़िया आंसर आ चुका है, और जिन लोग को आंसर नहीं आ रहा है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा है, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को ब्रिटिश संसद द्वारा नामित किया गया था। देखो प्रारूप प्रारूप तैयार करने के लिए, समझिएगा, संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए 29 अगस्त 1947 को, संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए 29 अगस्त 1947 को प्रारूप समिति का गठन किया गया था। किसका समिति का गठन किया गया था भैया? प्रारूप समिति का गठन किया गया था। और ये जो प्रारूप समिति के सदस्य थे वो संविधान सभा के ही सदस्य थे, और संविधान सभा के सदस्यों को जो चुनाव था वो प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली के तहत किया गया था। और प्रारूप समिति में टोटल कितने लोग थे? तो आप कहेंगे सात लोग थे। प्रारूप समिति में कितने लोग थे? तो आप कहेंगे सात लोग थे। अभी क्वेश्चन लिखा हुआ है, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने के सभी सदस्य कैसे थे? संविधान सभा के सदस्यों को आ, ये गलत हो गया, गवर्नर जनरल द्वारा गलत हो गया, विभिन्न प्रांतों की विधानसभा द्वारा, बस यही सही हो गया, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो प्रारूप समिति कब बनाई गई थी? तो याद रखना है, प्रारूप समिति कब बनाई गई थी? 29 अगस्त 1947 को बनाई गई थी। प्रारूप समिति में टोटल कितने लोग थे? तो प्रारूप समिति में टोटल सात लोग थे। अब वो सात लोग कौन कौन से हैं इसको अब हम लोग को याद करना है। अब प्रारूप समिति में कौन कौन से लोग हैं इसको आप लोग याद कर लीजिए फटाफट से। बात करते हैं प्रारूप समिति की। तो गठन कब हुआ था? तो आप कहेंगे 29 अगस्त 1947 को। 29 अगस्त 1947 को। कौन कौन था? सूत्र मैंने बताया था, साका राम। अब इस साका राम में पहले सदस्य और दूसरे सदस्य याद कर लो कि बीएल मित्रा का, बीएल मित्रा, मित्र का स्वास्थ्य खराब हो गया, मित्र का स्वास्थ्य खराब हो गया तो माधव राव आ गए, है ना। तो बीएल मित्रा और मित्र का क्या हो गया था भाई? स्वास्थ्य खराब हो गया था, तो इनकी जगह पे कौन आ गए थे? एन माधव राव।
इनकी जगह पे कौन आ गए थे? एन माधव राव। पहले तो ये याद कर लो। दूसरा, हमने बताया कि खैतान की खेत में मृत्यु हो गई थी, खैतान की खेत में मृत्यु हो गई थी, तो खैतान की जगह कृष्णामाचारी आ गए थे, तो टीटी कृष्णामाचारी। बस अब ये याद हो गया तो बाकी सब याद हो जाएंगे। अब देखिएगा, ए से अंबेडकर, अय्यर, आयंगर, यहां पे तीन ए हैं, यहां पे कितने ए हैं? तो तीन ए हैं। तो ए से अंबेडकर, अय्यर, आयंगर, अंबेडकर, अय्यर, आयंगर। तो यहां पे तीन व्यक्ति हम लोग फटाफट से लिख लेते हैं, तीन व्यक्ति हम लोग फटाफट से लिख लेते हैं कि अंबेडकर, कौन अंबेडकर? भीमराव अंबेडकर, ठीक है ना। चौथे कौन से हो जाएंगे? अय्यर, अय्यर मतलब अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, ठीक है। फिर कौन हो जाएंगे? ए से आयंगर, गोपाला स्वामी, एन गोपाला स्वामी आयंगर, एन गोपाला स्वामी आयंगर। इतने में कोई समस्या नहीं। तो ये ए हमारा हो गया, ये ए हो गया, ये ए हो गया। अरे हाँ कि ना, माधव राव और मित्रा भी हो गया, माधव राव आर से राव हो गया। देखो ये कृष्णामाचारी और खैतान, ये के से दो हो गए, के से खैतान मरे खेत में तो कृष्णामाचारी आ गए, कोई समस्या नहीं। ये जो एम लिखा हुआ है, इस एम से है मुंशी, इस एम से क्या है बच्चा? मुंशी। तो यहां छठवां जो हो जाएगा वो हो जाएगा के एम मुंशी, कन्हैया लाल मणिक लाल मुंशी। और आर से कौन है? राव, और राव ने किसका स्थान लिया है? बी एल मित्रा का। तो यहां एम से हम लोग दो याद करते हैं, एम से याद करते हैं कौन कौन सा? मुंशी और माधव। मुंशी और मित्रा याद कर लो, चाहे एम से मुंशी याद कर लो, एम से मित्रा याद कर लो, कोई दिक्कत है? आर से राव याद कर लो। अब बचा कौन? एस। एस कौन है? सादुल्ला, मोहम्मद सादुल्ला। क्लियर है बच्चा? आप लोग को हल्का सा देखना पड़ेगा, हल्का सा आप लोग को देखना पड़ेगा, फिर समझिएगा, है ना। यहां पे देखना, फिर समझिएगा, फिर मैं समझाता हूं आपको, सूत्र समझाता हूं, फिर समझिएगा। सूत्र क्या है? S A K A R A M. तो एम से क्या हो जाएगा? एम से मित्रा हो जाएगा और एम से मुंशी हो जाएगा, मित्रा मुंशी, मित्रा मुंशी। क्लियर है? अच्छा, अब ए से अंबेडकर, अय्यर, आयंगर, के से खैतान और के से कृष्णामाचारी, आर से हो जाएगा राव, एन माधव राव, और एस से हो जाएगा सादुल्ला, मोहम्मद सादुल्ला। बात समझ में आई? तो खैतान की खेत में मृत्यु हुई तो कृष्णामाचारी आ गए। ट्रिक कैसे याद करते हैं? और यहां पर मित्र का स्वास्थ्य खराब हो गया तो माधव आ गए, मित्र का स्वास्थ्य खराब हुआ तो कौन आ गया? माधव आ गए, है ना। और बाकी एम से एक और मुंशी है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग याद करते हैं। तो नवे का आंसर भी आप लोग का हो गया होगा। चलो भाई अगला देखो फटाफट से।
अगला देखो फटाफट से इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन लिखा हुआ है, स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे स्वतंत्र भारत के? तो आपको पता होना चाहिए संविधान सभा की अगर हम लोग बात करें, यदि हम लोग संविधान सभा की बात करें तो संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को ही, अगली 11 दिसंबर याद करना है, और अगली आपको 13 दिसंबर याद करना है, और अगली आपको 22 जनवरी याद करना है। ये चार डेट आपको याद करनी है अगर पेपर क्वालिफाई करना है। तो 9 दिसंबर 1946 को, है ना, कुल कितने लोग शामिल हुए थे संविधान सभा में? 208 लोग। संविधान सभा में कुल कितने लोग शामिल हुए थे? 208 लोग। और इसमें जो सबसे वरिष्ठ थे कौन थे भैया? सच्चिदानंद सिन्हा। सबसे वरिष्ठ कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा। इनको क्या बना दिया गया था? अस्थायी अध्यक्ष। इनको क्या बना दिया गया था? अस्थायी अध्यक्ष। ठीक है, क्लियर है। लेकिन यही क्वेश्चन बनता है कि उपाध्यक्ष किसको बनाया गया था। यहीं पर क्वेश्चन बनता है कि उपाध्यक्ष किसको बनाया गया था। तो उपाध्यक्ष बनाया गया था एच सी मुखर्जी को। एच सी मुखर्जी को। 11 दिसंबर 1946 को क्या हुआ था? संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष, स्थायी अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और इसी के दौरान संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसको बनाया गया था? संवैधानिक सलाहकार किसको बनाया गया था? तो आप कहेंगे बी एन राव को, बेनेगल नरसिम्हा राव। ठीक है, तो बी एन राव को बनाया गया था। 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तावना पेश की गई थी, उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। और ये उद्देश्य प्रस्ताव पास कब हुआ था? तो आप कहेंगे 22 जनवरी 1947 को पास हुआ था। अच्छा कुंदन कुमार जी, आपका बीपीएससी में तो बहुत आराम से हो जाएगा, बीपीएससी का पेपर बहुत कठिन नहीं आता है। ठीक है, तो ये सारे प्रश्न आपको समझ में आ गए ना, ये सारे प्रश्न आपको याद होने चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कोई दिक्कत है? नहीं, नहीं, राजगोपालाचारी नहीं है महेश कुमार जी, राजगोपालाचारी नहीं है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। इतना छोटा क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते, इतना नॉर्मल सा प्रश्न आप गलत नहीं कर सकते, ये तो पाप हो जाएगा। तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष, वो स्वतंत्र भारत पूछ दे चाहे ऐसे पूछ दे, आपका आंसर राजेंद्र प्रसाद ही रहना चाहिए, गलत मत करिए, ये तो बहुत नाइंसाफी हो जाएगी गलत कर देंगे तो। चलो भाई अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न लिखा हुआ है 1946 में, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालक परिषद के उपसभापति कौन थे, है ना। तो अंतरिम सरकार पूछा, देखो आपको पता होना चाहिए, एक स्वतंत्रता से पहले, आप समझिएगा, एक स्वतंत्रता से एक स्वतंत्रता से पूर्व मंत्रिमंडल बना था, एक स्वतंत्रता से पूर्व मंत्रिमंडल बना था और एक स्वतंत्रता के पश्चात मंत्रिमंडल बना था। हाँ कि ना? तो स्वतंत्रता से पूर्व जो मंत्रिमंडल बना हुआ था इसको हम लोग कहते हैं अंतरिम मंत्रिमंडल। क्या कहते हैं? अंतरिम सरकार। इसको क्या कहते हैं? अंतरिम सरकार। तो देखिएगा ये स्वतंत्रता से पहला वाला पूछ रहा है बच्चा, ये स्वतंत्रता से पहला वाला पूछ रहा है, तो बहुत होशियारी से आंसर दीजिएगा इसका। ये पूछ रहा है, ये कह रहा है अंतरिम सरकार में जो उपसभापति थे वो कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य और राजेंद्र प्रसाद। यहां पर अब ये क्वेश्चन देखिएगा फंसाएगा आपको, जल्दी बताओ। जो अंतरिम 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 मंत्रिमंडल बना था ना बेटा, ये 2 सितंबर 1946 को बना था। जो अंतरिम मंत्रिमंडल बना था ये 2 सितंबर 1946 को बना था, ठीक है ना। और इसमें उपसभापति कौन थे? तो अगर आपसे ये पूछा जाता, समझिएगा, यदि आपसे ये पूछा जाता कि अध्यक्ष या सभापति कौन थे, समझना, यदि आपसे ये पूछा जाता कि अध्यक्ष या, समझना, यदि आपसे ये पूछा जाता अध्यक्ष या सभापति कौन थे, अगर ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता तो आपका आंसर आता लॉर्ड वेवेल, तो आपका आंसर आता लॉर्ड वेवेल। लेकिन इसने ये तो पूछा नहीं, इसने पूछा उपाध्यक्ष, इसने पूछा उपाध्यक्ष या उपसभापति कौन था, उपाध्यक्ष या उपसभापति कौन था, तब आपका आंसर आएगा जवाहरलाल नेहरू, तब आपका आंसर आएगा जवाहरलाल नेहरू। याद रखना है बच्चा, ठीक है। क्या आंसर आएगा? जवाहरलाल नेहरू। बहुत बढ़िया। तो यहां पर इसका आंसर क्या लगाना है? Jawaharlal Nehru is the right answer. इसका आंसर क्या लगाना है? जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद को, अंतरिम मंत्रिमंडल में राजेंद्र प्रसाद को कौन सा पद दिया गया था? खाद्य व कृषि मंत्रालय। कौन सा पद दिया गया था? खाद्य व कृषि मंत्रालय। राजगोपालाचारी को कौन सा पद दिया गया था? शिक्षा मंत्रालय। राजगोपालाचारी को कौन सा पद दिया गया था? शिक्षा मंत्री, अंतरिम सरकार में। लेकिन जब आजादी के बाद जो मंत्रिमंडल बना है उसमें जवाहरलाल नेहरू को विदेश मंत्रालय दिया गया था, पहले भी दिया गया था विदेश मंत्रालय, बाद में भी दिया गया, प्रधानमंत्री का पद दिया गया, राष्ट्रमंडल का भी पद दिया गया। राधाकृष्णन को कोई पद नहीं मिला था, इनका नाम नहीं लगाना है आपको। तो ये समझ में आ गया, ये समझ में आ गया। तो इसका आंसर ए है, उपसभापति या उपाध्यक्ष पूछेगा अंतरिम सरकार में तो जवाहरलाल नेहरू। अच्छा एक और क्वेश्चन, यहीं पर अगर आपसे कह देता कि स्वतंत्रता के पश्चात जो मंत्रिमंडल बना था उसमें अध्यक्ष कौन था, स्वतंत्रता के पश्चात जो मंत्रिमंडल बना था उसमें अध्यक्ष कौन था, तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। समझिएगा, सी आर गोपालाचारी। क्लियर है? मैंने सब पढ़ाया है आपको। अगर आजादी के बाद पूछे तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, और आजादी के पहले पूछे अध्यक्ष पूछे तो वेवेल, और उपाध्यक्ष पूछे तो जवाहरलाल नेहरू। गलत मत कीजिएगा।
हो गया बच्चा, सारे प्रश्न समझ में आए? बताओ भाई, ऐसा नहीं है कि आप ये मत सोचिए कि क्वेश्चन से हम लोग बस क्वेश्चन देखेंगे आंसर बताएंगे आगे बढ़ जाएंगे। क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन की धज्जियां उड़ाएंगे, है ना, चिथड़ा चिथड़ा कर देंगे और इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। फिर से वही चीजें जो हमने आपको पहले बताई हैं, क्या कि ssg gurukul में ऑफलाइन क्लास आपकी 23 मार्च से शुरू हो रही है, 23 मार्च को शुरू हो रही है। ये UPPSC, UPPSC का बैच, जो बच्चे upsc ro aro को अपना सपना बनाकर बैठे हैं, लेखपाल, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की जो वैकेंसी आने वाली है, यदि आप इन सब की तैयारी करना चाह रहे हैं, यदि आपके दिमाग में ये सब चल रहा है और आपको लगता है कि मेरे पास पैसा नहीं है, बस टीचर अच्छा मिल जाए तो काम हो जाएगा हमारा, तो उनके लिए ये बैच शुरू किया जा रहा है, है ना। अभी दो तीन प्रकार से ये बैच चलाएंगे, दो तीन लेवल पे ये बैच चलाएंगे। ये पहला बैच हम तेईस मार्च को शुरू कर रहे हैं, है ना। दो हज़ार बाईस तेईस के टारगेट लेते हुए आरओ और एआरओ का पेपर अगस्त में होना है, बिल्कुल धज्जियां उड़ा देंगे। चार महीने का ये कोर्स होगा, है ना। नौ बजे से शुरू होगी क्लास, दो घंटे की क्लास होगी और मंथली फीस इसकी मात्र पाँच सौ रुपए होगी। पचास हजार रुपए की फीस से सीधे पाँच सौ रुपए में आ गए, सिर्फ किस लिए कि हमें हमारे पास जो बच्चा हो वो सेलेक्ट होकर जाए किसी भी हालत में, ठीक है ना। तो कुछ भी हो, और उसके लिए क्या करना है, कमेंट बॉक्स में और टेलीग्राम पर आप देखेंगे एक ऊपर लिंक पिन है, है ना, उस पर क्लिक करेंगे, अपना नाम हम पता डालेंगे और आपको अगर आना है तभी फॉर्म फिल करेंगे, अदरवाइज नहीं फिल करेंगे, ठीक है ना। अगर आपको इस बैच में एडमिशन लेना है तो आप फिल करेंगे, सिर्फ सौ बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। चलो चलो अगला क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन लिखा हुआ है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन चुने गए थे? फिर मैं बता रहा हूं आपको, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आसान सा प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए लिखा हुआ है, अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान किसमें किया गया था? तो याद रखना है आपको, देखो अब यहां पे समझिएगा, कैबिनेट मिशन क्यों आया था? ये संविधान का निर्माण करने के लिए, संविधान सभा का निर्माण करने के लिए और संविधान का निर्माण करने के लिए कैबिनेट मिशन आया था। भारत सरकार अधिनियम में क्या था बेटा? तो आपको याद रखना है द्वैध शासन, प्रांतों में द्वैध शासन शुरू हुआ था, प्रांतों में द्वैध शासन शुरू हुआ था, प्रांतों में द्वैध शासन शुरू हुआ था। और इसको हम लोग कहते हैं मार्ले मिंटो सुधार, सॉरी इसको कहते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, इसको कहते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार।
मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। 1940 में जो अगस्त प्रस्ताव आया था, ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर में में भारतीयों का साथ पाने के लिए भेजा गया था, भारतीयों का साथ प्राप्त करने के लिए भेजा गया था। इसके इसके उपलक्ष्य में या फिर इसके विपरीत में हमने जो उत्तर दिया था वो 17 अक्टूबर 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह चलाया था। और व्यक्तिगत सत्याग्रह का चलाने का सिर्फ एक ही उद्देश्य था, अंग्रेजों को बताना कि हम लोग सेकेंड वर्ल्ड वॉर में आपका साथ नहीं देंगे। और इस व्यक्तिगत सत्याग्रह में जो पहले सत्याग्रही थे उनका नाम था विनोबा भावे, जो दूसरे सत्याग्रही हैं उनका नाम था जवाहरलाल नेहरू, और जो तीसरे सत्याग्रही हैं उनका नाम था ब्रह्मदत्त। ठीक है, तो बचा कौन सा? यही बचा। तो अखिल भारतीय महासंघ की स्थापना 1935 के अधिनियम के तहत की गई थी, है ना। प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई थी, ऑटोनोमस प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई थी। इसके बाद संघीय न्यायालय की स्थापना की जानी थी, संघीय न्यायालय की स्थापना की जानी थी। और इस संघीय न्यायालय की स्थापना 1935 के अधिनियम के तहत की जानी थी। और कब की गई थी? 1937 में की गई थी। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश थे और सात अन्य न्यायाधीश थे। और जो मुख्य न्यायाधीश थे उनका नाम था सर मॉरिस गोयर। क्या नाम था? सर मॉरिस गोयर। क्या नाम था? सर मॉरिस गोयर। ये कौन है? चीफ जस्टिस थे। 1935 के अधिनियम के तहत ही, है ना, सूचियों का विभाजन हुआ था, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, इनका विभाजन हुआ था। 1935 के अधिनियम के तहत ही भारत से बर्मा को अलग कर दिया गया था और अलग हुआ था ये 1937 में। 1935 के अधिनियम के तहत 1937 में अलग हुआ था। और 1935 अधिनियम के तहत संघीय न्यायालय की स्थापना की जानी थी, जिसकी स्थापना 1937 में हुई थी। इसी को आधार मानकर जो दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट है उसकी स्थापना की गई है। ठीक है ना? हाँ बेटा, बिल्कुल सही बताया रीना गुप्ता। महासंघ की स्थापना की जानी थी लेकिन सभी लोगों को विलय नहीं हो पाया था, इसलिए प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई थी, हो नहीं पाया था। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। चलिए, तो इसका आंसर क्या है? ए। ग्यारहवें का आंसर हो गया ए। नोट कर लेना फटाफट इसको। चलो अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न देखो बच्चा जल्दी से। अच्छा, लाइक नहीं किया आप लोगों ने, लाइक भी कर दो। और जो बच्चे देर में जुड़ते हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि भैया जल्दी जुड़ा करो, जल्दी जुड़ोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना, जल्दी जुड़ा करो। और 9 बजे फिर से जुड़ना है आप लोग को, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पढ़ना है हम लोग इतिहास में। आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ भारतीय भारत के संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? भारत के संविधान निर्मात्री, यानी संविधान निर्मात्री का मतलब सिर्फ इतना है, यहाँ पे समझिएगा, संविधान निर्मात्री के अध्यक्ष पूछा है तो संविधान निर्मात्री के अध्यक्ष यहाँ पे संविधान सभा के अध्यक्ष पूछ रहा है, समझना।
यहां पर संविधान सभा के अध्यक्ष पूछ रहा है तो आंसर आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आएगा। अब यहाँ पे संविधान निर्मात्री में लोग सोचते हैं कि संविधान निर्माता तो भीमराव अंबेडकर है, तो भीमराव अंबेडकर लगा देते हैं। समझना, बारहवें का आंसर ए है, संविधान निर्मात्री सभा, सभा लिखा हुआ ना, संविधान निर्मात्री सभा, तो संविधान सभा की बात कर रहा है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए फटाफट से। रवीना जी सर डेली क्लास होती है कि? हाँ बेटा डेली क्लास होती है, ठीक है, डेली क्लास होती है। भारत के संविधान की रचना के लिए संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम प्रस्तुत किसने किया था? अब देखो आया आया, हमने आपको पूरी लाइन बताई थी, फिर से याद करो क्या क्या। संविधान सभा का विचार की जब भी ऐसी कोई बात आए तो आप कहां से स्टार्ट करेंगे? अठारह सौ पंचानवे के स्वराज बिल से स्टार्ट करेंगे। और अठारह सौ पंचानवे अगर नहीं लिखा है तो फिर उन्नीस सौ बाईस में आ जाएंगे। तो उन्नीस सौ बाईस में किसने कहा था? गांधी जी ने कहा था। उन्नीस सौ बाईस भी अगर ऑप्शन नहीं, नहीं दिख रहा है तो उन्नीस सौ तेईस में आ जाएंगे स्वराज पार्टी। तो उन्नीस सौ तेईस ऑप्शन दिख रहा है, नहीं दिख रहा है। फिर आपको आ जाना है उन्नीस सौ चौबीस में, है ना। उन्नीस सौ चौबीस में किसने संविधान सभा की बात की थी? तो कहेंगे मोतीलाल नेहरू ने। किसने की थी बच्चा? मोतीलाल नेहरू ने। तो क्या उन्नीस सौ चौबीस ऑप्शन दिख रहा है? बिल्कुल नहीं दिख रहा है। तो अब हम लोग सीधे आ जाएंगे उन्नीस सौ सैंतीस में। उन्नीस सौ सैंतीस ऑप्शन दिख रहा है, फैजपुर अधिवेशन हुआ था, उसमें संविधान सभा की बात की गई थी। उन्नीस सौ सैंतीस दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, ठीक है ना। फिर इसके बाद, फिर इसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस आ जाएंगे त्रिपुरी अधिवेशन, उन्नीस सौ उनतालीस आ जाएंगे त्रिपुरी अधिवेशन। इसमें संविधान सभा की बात दिख रही है, उन्नीस सौ उनतालीस ऑप्शन में है, तो आप कहेंगे नहीं है। अच्छा देखिएगा, एक बात यहां पे समझिएगा कि यहां पर ऑप्शन हो जाता, समझिए यहां पर ऑप्शन हो जाता, मिसप्रिंट हो गया है किसी से, किसी से मिसप्रिंट हो गया है, तो यहां पर जो स्वराज पार्टी है ये ऑप्शन में तो है लेकिन उन्नीस सौ पैंतीस कर दिया है, तो ये टाइपिंग मिस्टेक है। यहां पर स्वराज पार्टी उन्नीस सौ तेईस होना चाहिए था। और स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? चितरंजन दास ने की थी। तो अध्यक्ष कौन था स्वराज पार्टी का? तो अध्यक्ष था चितरंजन दास। अच्छा मैं बता रहा हूं, अगर ये ऑप्शन ना मिले तो कैसे कैसे आगे बढ़ना है। सर बफरिंग हो रही नहीं तो बेटा, हाँ, तो उन्नीस सौ उनतालीस का त्रिपुरी अधिवेशन याद करना है। अगर ये भी ऑप्शन ना मिले तब उन्नीस सौ उनतालीस में ही जवाहरलाल नेहरू ने भी संविधान सभा की बात कही थी, ये भी ऑप्शन ना मिले तब उन्नीस सौ बयालीस याद करना है। क्या बेटा? क्रिप्स मिशन। अगर ये भी ऑप्शन ना मिले तब आपको उन्नीस सौ छियालीस याद करना है, कैबिनेट मिशन। उन्नीस सौ छियालीस याद करना है, कैबिनेट मिशन। तो संविधान सभा और संविधान के निर्माण के बारे में आपको ये लाइन से याद करना है जो पहले मिल जाए। तो कांग्रेस पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस, छत्तीस तो यानी सैंतीस है।
ठीक है ना। मुस्लिम लीग से हमें बात नहीं करनी है, सर्वदलीय सम्मेलन उन्नीस सौ छियालीस में बुलाया गया था, है ना, दिल्ली में, उसको बात नहीं करनी क्योंकि उन्नीस सौ छियालीस में जो सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया गया था इसमें भारत और पाकिस्तान के विभाजन की बात कही गई थी। तो यहाँ पे स्वराज पार्टी होगी। स्वराज पार्टी के अध्यक्ष कौन थे? चितरंजन दास। और इस पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो आप कहेंगे इलाहाबाद में हुई थी। और कह दिया जाए कि इस पार्टी के सचिव कौन थे, तो आपका आंसर आएगा मोतीलाल नेहरू। स्वराज पार्टी के सचिव कौन थे, तो आपका आंसर आएगा मोतीलाल नेहरू। क्लियर है बच्चा? तो तेरहवें का आंसर आपको समझ में आ गया, धन्यवाद। आगे बढ़े, अगला प्रश्न। हाँ, तो अब आते हैं ऑनलाइन वाले बच्चों में। तो जिन बच्चों को ऑनलाइन कोई कोर्स लेना होता है तो वो ssg coaching का ऐप डाउनलोड करेंगे, यहाँ से साइन अप करेंगे, है ना। साइन अप करने के बाद लॉगिन करेंगे तो वो लाइव एंड अपकमिंग बैच में जाएंगे। तो हमारा सबसे नया बैच जो आया है वो जीएस स्पेशल 21 बैच है, जिसमें high to pre basic to high level पढ़ाया जाएगा। आठ महीने की वैलिडिटी होगी उसकी। शाम को सात बजे क्लास चलती है। ये जो क्लास चल रही है ये इसी का, इसी बैच का प्रैक्टिस सेशन चल रहा है। मैंने पॉलिटी पढ़ा दी है पाँच से छः क्लासें, उसी का टेस्ट चल रहा है ये, है ना। टेस्ट यूट्यूब पे होता है, थ्योरी क्लास आपकी ऐप पर चलती है। अगर आपको एक बार में कोई कोर्स खरीदना है तो वीडियो कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। ये सारा जीएस स्पेशल बैच हम पढ़ाते हैं, सारे सब्जेक्ट हमारे द्वारा पढ़ाया जाता है। ये हमारा सबसे नया बैच है जीएस ट्वेंटी वन बैच। आप लेखपाल का बैच ज्वाइन कर सकते हैं, आप ग्राम समाज और विकास का बैच भी ले सकते हैं, ठीक है ना। क्लास शेड्यूल यहाँ अपडेट हो जाता है, यहाँ से आप शेड्यूल वो कर सकते हैं, क्या नाम है, क्लास नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। करंट अफेयर आपको यहाँ मिल जाती है, मॉक टेस्ट आपको मिल जाता है। यहाँ पे बहुत सारे फ्री कोर्सेस आपके पड़े हुए हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए फटाफट से। लिखा हुआ है भारतीय संविधान की स्थापना की गई थी, तो आपको बताया कि 9 दिसंबर 1946 को, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी। हाँ कि ना, संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी। और 9 दिसंबर से अगर हम लोग 9 दिसंबर से लेकर अगर देख लें 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, यदि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास जिस दिन संविधान बनकर तैयार हुआ था, जिस दिन संविधान बनकर तैयार हुआ था, और इस दिन को हम लोग संविधान दिवस या विधि दिवस के रूप में मनाते हैं। इसको हम लोग संविधान दिवस या विधि दिवस के रूप में मनाते हैं, संविधान दिवस या विधि दिवस के रूप में मनाते हैं। और इस दिन तीन चीजें लागू हो गई थी। सोलह अनुच्छेदों को, सोलह अनुच्छेदों को इसी दिन लागू कर दिया गया था, जबकि संपूर्ण संविधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था। तो कौन-कौन सी चीजें लागू कर दी गई थी? नागरिकता, निर्वाचन और संसदीय प्रणाली। नागरिकता, निर्वाचन और संसदीय प्रणाली, नागरिकता, निर्वाचन और संसदीय प्रणाली, इन तीन चीजों को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू कर दिया गया था। तो भारतीय संविधान की स्थापना 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हो गई थी। तो ये सारी बात आपको समझ में आई। तो इन दोनों, इन दोनों के बीच का गैप कितना आएगा? इन दोनों के बीच का गैप आएगा दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। कितना गैप आएगा? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का गैप आएगा।
सर जीएस ट्वेंटी में करंट अफेयर नहीं होगी बेटा, होगी जब जीएस वाला पार्ट खत्म हो जाएगा, जब जीएस वाला पार्ट खत्म हो जाएगा तो आपका कर, आ, पेपर जब होगा, जब UPPSC आरओ आरओ के सबका पेपर होगा तो पेपर के कुछ दिन पहले करंट अफेयर पढ़ा देंगे, काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, ओके। तो इसका आंसर क्या लगाना है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। चलिए भाई बस पांच मिनट बचे हुए हैं। हाँ बेटा, है ना, अगर आपसे पूछा जाए अधिवेशन कितने हुए थे तो ग्यारह अधिवेशन हुए थे। कितने अधिवेशन हुए थे? ग्यारह अधिवेशन हुए थे। और लास्ट वाले डे को मिला लिया जाए, यदि हस्ताक्षर वाले को भी मिला लिया जाए, है ना, तो कुल कितने हो जाएंगे? तब कुल आपके हो जाएंगे बारह, है ना, तब कुल कितने हो जाएंगे? बारह। ये सब कल पढ़ाया था हमने आपको। देखो बच्चा, आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, UPPSC की तैयारी कर रहे हो, आरओ की तैयारी कर रहे हो, एआरओ की तैयारी कर रहे हो, किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, यदि जीएस जीएस में आपको डर लगता है, ये लगता है जीएस कोई ऐसा मिल जाए जो भाई अच्छा कंटेंट देके पूरी चीज़ें रटा मारे हमको, तो आपको जीएस स्पेशल बैच लेना। हमारे पास जीएस फाउंडेशन बैच चलता है, जब से मैं ऑनलाइन आया हूँ बस जीएस स्पेशल बैच के दम पर टिका हुआ हूँ, ठीक है ना। चलिए, और आज का लास्ट प्रश्न है, आज का लास्ट प्रश्न है, और फिर हम लोग नौ बजे मिलेंगे, ठीक है बच्चा, फिर नौ बजे मिलेंगे। लिखा हुआ है भारतीय संविधान के बनाने के लिए संविधान सभा में कुल कितने अधिवेशन हुए। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि कुल अधिवेशन पूछे जाए तो बारह, और कुल ना पूछ के सिर्फ अधिवेशन पूछ, कुल ना लगा हो, यदि कुल ना लगा हो, यदि कुल ना लगा हो तो ग्यारह। तो देखिएगा कुल ना लगा हो तो ग्यारह और कुल लगा हो तो बारह। तो इसमें बताओ कुल लगा है कि नहीं लगा है? उसमें कुल लगा है कि नहीं लगा है? तो कुल लगा है। अगर कुल लगा है तो बारह लगा दो, कुल लगा है तो बारह लगा दो, और कुल नहीं लगा है तो ग्यारह लगा दो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। आशिक गौतम सर जी मुझे लाइव नोटिफिकेशन के प्रतिदिन समय सहित क्यों नहीं आता है, और आता भी है तो लेट आता है, पता नहीं अभय बेटा, ये तो नहीं पता यार हमें। दो बार नोटिफिकेशन आता है यूट्यूब की तरफ से, मैंने तो दो बार लगा रखा है कि एक बार आधे घंटे पहले आएगा और एक बार आपका जब क्लास स्टार्ट होगा तब आएगा, ठीक है ना। तो चलिए, तो अभी ये क्लास अभी कंटिन्यू चलेगी, ये क्लास अभी कंटिन्यू चलेगी। इसमें Samvidhan ka vikas, Samvidhan ka nirman, संविधान सभा, राज्यों का गठन, प्रस्तावना, संविधान का स्रोत, नागरिकता, ये सारे टॉपिक के सौ क्वेश्चन इसमें लगे हुए हैं। और सौ क्वेश्चन का मतलब समझते हो, हम जब थ्योरी करा के हिसाब से कराते हैं, हम आपको क्वेश्चन आंसर करा रहे हैं, क्वेश्चन फिर इसका एक्सप्लेनेशन अच्छा दे रहे हैं ना, तो लगभग तीन से चार दिन लगेगा और ये पांच चैप्टर आपके समाप्त हो जाएंगे, ठीक है ना। चलिए, कोई दिक्कत नहीं। तो कल जो जीएस स्पेशल क्लास में चलने जा रहा है टॉपिक, वो होगा फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार। फिर मौलिक अधिकार के बाद मौलिक कर्तव्य, नीति निर्देशक तत्व, फिर दोनों में अंतर क्या है, इन सब पर बात करेंगे, ठीक है ना। चलिए, हिस्ट्री स्पेशल बैच बेटा चलता है, राहुल कुमार जी आप हिस्ट्री स्पेशल बैच के लिए आप जाइए और वहां से परचेज कर लीजिए ssg coaching के ऐप से। सर आप अर्थव्यवस्था पढ़ाते हैं, आप सर्च करके देख लीजिए यूट्यूब पे, और अर्थव्यवस्था की मेरी क्लास पढ़ी है, अगर आप उसको देखिए मजा आए तो लीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you very much. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, है ना। और फिर से मैं बता रहा हूँ, यदि आपका कोई दोस्त, यदि आपका कोई भी दोस्त बंधु, है ना, जो लखनऊ में रहता है या फिर जिसको ऑफलाइन क्लास पढ़ने की इच्छा है, तो ऑफलाइन क्लास मैं बता रहा हूँ आपको, ये देखो, ये हमारा ssg coaching का ऐप है।
ये SSG coaching का ऐप है, आपको S S G S twenty one batch खरीदना है जिसको जीएस मजबूत करनी है, और, और जिसको ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करनी है तो मैं बता रहा हूँ तेईस मार्च से शुरू हो रहा है ये बैच, चार महीने का बैच है ये, ठीक है ना। मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये महीने में, पाँच सौ रुपये महीना, ठीक है ना। हमसे पढ़ने का मौका मिलेगा आपको और सारे क्लासेस हम ही पढ़ाएंगे डेली बेसिस पे, संडे छोड़ के, ठीक है। Thank you very much. फिर मिलेंगे हम लोग कितने बजे? नौ बजे, ठीक है।